सुप्रभात बच्चों, कक्षा पांचवी, विषय हिंदी, उप विषय पाठ दो, वर्ण विचार, पुस्तक का नाम अनुपम हिंदी व्याकरण, व्याख्यान एक। बच्चों, आज हम पाठ दो वर्ण विचार को पढ़ेंगे। हिंदी भाषा में प्रयुक्त होने वाली छोटी से छोटी ध्वनि को वर्ण या अक्षर कहते हैं। वर्णमाला वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में कुल बावन वर्ण हैं। वर्ण के भेद। उच्चारण के आधार पर वर्ण के दो भेद होते हैं। नंबर एक, स्वर। नंबर दो, व्यंजन। नंबर एक, स्वर। जिन वर्णों का उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है, अर्थात जिनके उच्चारण में किसी दूसरे वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती, उन्हें स्वर कहते हैं। वर्ण संख्या में ग्यारह होते हैं। स्वर ग्यारह होते हैं बच्चों। अ, आ, इ, ई, उ ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ। प्रत्येक स्वर का उच्चारण करने में कुछ न कुछ समय अवश्य लगता है। किसी में कम और किसी में अधिक। इसलिए उच्चारण की दृष्टि से स्वर के तीन भेद होते हैं। स्वर के भेद क ह्रस्व स्वर, ख दीर्घ स्वर, ग प्लुत स्वर। नंबर क ह्रस्व स्वर। जिन स्वरों के उच्चारण में सबसे कम समय लगता है, उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं। ये संख्या में चार हैं। अ, इ, उ, ऋ। ख दीर्घ स्वर। जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर के उच्चारण से दो गुना समय लगता है, उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। ये संख्या में सात हैं। आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। ग, प्लुत स्वर। जिस स्वर के उच्चारण में ह्रस्व स्वर के उच्चारण से तिगुना समय लगता है, उसे प्लुत स्वर कहते हैं। जैसे हे राम, ओम। विशेष अयोगवाहा अंग और अह, ये दोनों वर्ण स्वर के अंतर्गत आते हैं, किंतु ये न तो स्वर हैं और न ही व्यंजन। इन्हें अयोगवाहा कहते हैं। अंगय के चिन्ह को अनुस्वार तथा अह के चिन्ह को विसर्ग कहते हैं। अनुस्वार, इसका उच्चारण करते समय हवा केवल नाक से निकलती है। इसे बिंदु के रूप में लिखा जाता है, जैसे गंगा, जंगल, हंस आदि। अनुनासिक, इसका उच्चारण करते समय हवा मुख और नाक दोनों से निकलती है। इसे चंद्र बिंदु के रूप में लिखा जाता है, जैसे हंसना, चाँद, सांप आदि। विसर्ग। विसर्ग का उच्चारण है ध्वनि के समान होता है, जैसे अतः, नमः, प्रातः आदि।
स्वरों का प्रयोग। स्वरों का प्रयोग दो प्रकार से किया जाता है। नंबर एक, मूल रूप में स्वर का प्रयोग। नंबर दो, मात्रा के रूप में स्वर का प्रयोग। नंबर एक, मूल रूप में स्वर का प्रयोग। शब्दों के साथ स्वरों के मूल रूप का प्रयोग किया जाता है, जैसे अमरूद, आकाश, इमली, इनाम, उजाला, ऋषि, एक, ऐरावत, ओढ़नी, औरत आदि। नंबर दो, मात्रा के रूप में स्वर का प्रयोग। स्वरों को व्यंजनों के साथ मिलाकर लिखने के लिए प्रत्येक स्वर का एक चिन्ह निर्धारित किया गया है। इन चिन्हों को मात्रा कहा जाता है, जैसे क, असहित व्यंजन इस प्रकार लिखे जाते हैं, जैसे क, ख, त, थ, प, ब, म आदि। ख, क, ख, त, थ, प, ब, म आदि। अरहित व्यंजन के नीचे हलंत लगाया जाता है। बच्चों, एक बार वर्ण विचार पुनः दोहराते हैं। हिंदी भाषा में प्रयुक्त होने वाली छोटी से छोटी ध्वनि को वर्ण या अक्षर कहते हैं। वर्णमाला वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में कुल बावन वर्ण हैं। वर्ण के भेद उच्चारण के आधार पर वर्ण के दो भेद होते हैं। नंबर एक, स्वर। नंबर दो, व्यंजन। नंबर एक, स्वर। जिन वर्णों का उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है, अर्थात जिनके उच्चारण में किसी दूसरे वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती, उन्हें स्वर कहते हैं।
वर्ण संख्या में ग्यारह होते हैं। बच्चों, स्वर ग्यारह होते हैं। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ। प्रत्येक स्वर का उच्चारण करने में कुछ न कुछ समय अवश्य लगता है। किसी में कम और किसी में अधिक। इसलिए उच्चारण की दृष्टि से स्वर के तीन भेद होते हैं। स्वर के भेद क ह्रस्व स्वर, ख दीर्घ स्वर, ग प्लुत स्वर, क ह्रस्व स्वर। जिन स्वरों के उच्चारण में सबसे कम समय लगता है, उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं। ये संख्या में चार हैं। अ, इ, उ, ऋ। ख दीर्घ स्वर। जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर के उच्चारण से दो गुना समय लगता है, उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। ये संख्या में सात हैं। आ, इ, उ, ए, ऐ, ओ, औ। ग प्लुत स्वर। जिस स्वर के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से के उच्चारण से तिगुना समय लगता है, उसे प्लुत स्वर कहते हैं। जैसे हे राम, ओम। विशेष अयोगवाह अंग और अह, ये दोनों वर्ण स्वर के अंतर्गत आते हैं, किंतु ये न तो स्वर हैं और न ही व्यंजन। इन्हें अयोगवाह कहते हैं। अंग के चिन्ह को अनुस्वार तथा अह के चिन्ह को विसर्ग कहते हैं।
अनुस्वार, इसका उच्चारण करते समय हवा केवल नाक से निकलती है। इसे बिंदु के रूप में लिखा जाता है, जैसे गंगा, जंगल, हंस आदि। अनुनासिक, इसका उच्चारण करते समय हवा मुख और नाक दोनों से निकलती है। इसे चंद्र बिंदु के रूप में लिखा जाता है, जैसे हंसना, चाँद, सांप आदि। विसर्ग विसर्ग का उच्चारण है ध्वनि के समान होता है, जैसे अतः, नमः, प्रातः आदि। स्वरों का प्रयोग, स्वरों का प्रयोग दो प्रकार से किया जाता है। नंबर एक, मूल रूप में स्वर का प्रयोग। नंबर दो, मात्रा के रूप में स्वर का प्रयोग। नंबर एक, मूल रूप में स्वर का प्रयोग। शब्दों के साथ स्वरों के मूल रूप का प्रयोग किया जाता है, जैसे अमरूद, आकाश, इमली, इनाम, उजाला, ऋषि, एक, इरावत, ओढ़नी, औरत आदि। नंबर दो, मात्रा के रूप में स्वर का प्रयोग। स्वरों को व्यंजनों के साथ मिलाकर लिखने के लिए प्रत्येक स्वर का एक चिन्ह निर्धारित किया गया है। इन चिन्हों को मात्रा कहा जाता है, जैसे क असहित व्यंजन इस प्रकार लिखे जाते हैं, जैसे क, ख, त, थ, प, ब, म आदि। नंबर ख, क, ख, त, थ, प, ब, म आदि। असहित अरहित व्यंजन के नीचे हलंत लगाया जाता है। जैसा आप देख रहे हो, ये सभी अरहित व्यंजन हैं जिनके नीचे हलंत लगाया गया है। पाठ दो, वर्ण विचार, गृह कार्य। बच्चों, आज आपका गृह कार्य है प्रश्न एक, वर्ण किसे कहते हैं? प्रश्न दो, स्वर की परिभाषा दीजिए। प्रश्न तीन, स्वर के कितने भेद होते हैं? नाम लिखिए। पाठ एक, भाषा व्याकरण तथा लिपि, गृह कार्य का हल। नंबर एक, दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। क, भाषा किसे कहते हैं? उत्तर है भाषा। प्रश्न है, भाषा के दोनों रूपों का वर्णन कीजिए। उत्तर है, भाषा के साधन। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचारों का को दूसरों के सामने प्रकट कर सकता है और दूसरों के विचारों को जान सकता है। भाषा के दो रूप हैं। नंबर एक, मौखिक भाषा। नंबर दो, लिखित भाषा। प्रश्न ख, बोली किसे कहते हैं? किन्हीं तीन बोलियों के नाम लिखिए। उत्तर है, सीमित क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा को बोली कहते हैं, जैसे हरियाणवी, राजस्थानी, मैथिली। प्रश्न ग, भारत की राजभाषा कौन सी है? भारत में कितनी भाषाएं बोली जाती हैं? उत्तर है, भारत की राजभाषा हिंदी है। भारत में बाईस भाषाएं बोली जाती हैं। धन्यवाद।